तेज का रड़, शाह का प्रड़, थोपाल में बीजेपी के चाड़क्या, इस दिन में शाह का तीसरा दौरा, अब शाह का बड़ा प्लाएण मध्य प्रदेश में इन दिनों चुनावी सरगर्मी तेज है विधान सभाद चुनाव के साथ साथ अब लोग सभाद चुनाव की भी तैयारिया शुरू हो गई है दोनों ही प्रमुकदल बीजेपी और कॉंग्रेस का राष्ट्रिय नेत्रित्व मध्य प्रदेश को तरजीह दे रहा है और यही कारण है कि चुनावी गति विधियों के बीचे केंद्रिय अग्रे मंत्री अमिच्या के दौरे लगतार बढ़ते जा रहे है जिहां एक महीने के अंदर अमिच्या तीसरी बार फिर से भोपाल और इंदौर के दौरे पर जा रहे है बता दे कि 30 जुलाई को अमिच्या भोपाल आने वाले हैं यहां से वो इंदौर में बूत कारे करताओं को संबोधित करेंगे पिछले 20 दिनों में यह उनका तीसरा मध्यप्रदेश का दौरा होगा चुनावी राज्यों मेर राजनीतिक दलो के दिगज नेताओं का दौरा आम बात है लेकिन चुनाव से चार महीने पहले एक पकवाडे में ही तीन-तीन यात्रा अगर पार्टी नेतरित्व की तरफ से की जारी है तो इससे दो तरफ नजर जाती है पहला ये कि मध्यप्रदेश केंद्रिय नेतरित्व की नजर में काफी महत्व रखता है और दूसरा ये कि यहाँ पर पार्टी की स्थिति मजबूत नहीं है लेकिन बीजेपी के लिए ये दोनों ही पॉइंट्स बेहत जरूरी है क्योंकि गुजरात के बाद मध्यप्रदीश को ही बीजेपी का सबसे मजबूत गड़ माना जाता है और आगामी लोग सभा चुनाओं में भी इसके विधान सभा चुनाओं की नतीजे असर डालेंगे अमिच्छा का भोपाल दौरा 30 जुलाई को अमिच्छा का भोपाल दौरा होना है करीब 7 बजे भोपाल पहुंचेंगे अमिच्छा वही बताया जा रहा है कि बीजेपी कोर टीम के साथ अमिच्शा मन्थन करेंगे गरिब चार घंटे तक ये पूरी की पूरी मीटिंग चलेगी वही मीटिंग में बीजेपी नेताओं को जीत का मंबन तक अमिच्शा देंगे वहें दो-दो नेताओं का ग्रूप बना कर बातचीत होगा चुनाओ जीतने के लिए शाह बड़ा प्लाइन बनाने वाले हैं ऐसा सुनने में आ रहा है कि रूठी नेताओं को भी मनाने पर फोकस करेंगे राज के 230 सीटों का समिक्षा शाह कर चुके हैं इससे पहले 27 और 11 जुलाई को MP पहुँचे थे अमिक्षा वहें पार्टी हाई कमान इस बार विधान सभा चुनाओं को लेकर कोई कमी नहीं करना चाहती क्योंकि विधान सभा चुनाओं के ठीक बात लोग सभा चुनाओं सर पे है और यही वज़या है कि पार्टी हाई कमान ने इस थिती को देखते हुए आगामी विधान सभा चुनाओं के लिए सुवी की कमान को अपने हाथ में ले ली है आमिच्या के लगतार हो रहे दौरे इस बात के संकेत दे रहे हैं कि जल्द मध्यप्रदेश में कुछ बड़ा होने वाला है शाह ने संभाली MP मोर्चे की कमान राजी में इसी साल होंगे विधान सभा चुनाओं पर्शुराम की जन्मस्तली जाएंगे शाह दौर में इस कारेकरम में लेंगे हिस्सा बता दे कि मध्यप्रदेश में कारेकरताओं को संभोधित करने से पहले केंद्रे मंत्री अमिच्चा इंदोर से 50 किलोमिटर दूर जानापाव कूटी भी जाएंगे जानापाव कूटी भगवान पर्शुराम की जन्मस्तली है मालवा निर्मार में स्ववर्ड वोटर्स भी कुछ सीटों पर निर्नायक भूमिका में रहते हैं वही पिछले चुनाओ में बीजेपी की हार का एक बड़ा कारण स्वर्ण समुदाय की नाराजगी भी थी दरसल मुख्यमंद्री शिवराद सिंग चौहान का एक बयान कोई माई का लाल आरक्षन नहीं हटा सकता इसके जर्ये स्वर्ण समाज में पनपी नाराजगी का अंजाम बीजेपी पिछले चुनाओं में बुगत चुगी है अपने कोर वूचर समुख को भी बीजेपी मनाने की कवायद में लगी है ऐसे में मध्यप्रदेश दौरे के आगाज में अमिच्या के परशुराम जन्मस्थली जाने की कारिक्रम को इसी नजर से देखा जा रहा है वैसे आपकी क्या राय है अमिच्या के इस दौरे को लेकर हमें कॉमेंट करके जरूर बताए